हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है और मैं एक साइक्याट्रिस्ट, हिप्नो थेरेपिस्ट, एनलपी ट्रेनर, कॉंसिलर, कोच, सेक्सोलाजिस्ट और डिएडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ मैं आपको अदाने वाला हूँ सफलता के कुछ सूत्र लोग़ों को हर व्यक्टे को सफलता चाहिए मगर सफलता के लिए जो करना पड़ता है वो हम करते नहीं सफलता यदि आपको चाहिए तो करना क्या होगा सबसे एक मेर जो है वो पहला है कि उसके बारे में एक्शन्स लिनी पढ़ेंगे अब थोड़ा ज़ादा देना मतलब क्या है थोड़ा ज जादा देना मतलब हमारे यहां दूद वाला आता है वो दूद हमको सवेरे सवेरे हमारे यहां दूद देता है और एक लिटर हमको दूद देता है उसको और एक लिटर का उसने नाप देने के बाद में वो थोड़ा सा दूद और डालता है पैसे लेता है एक लिटर के मतलब 55 रुपे लेता है ए अगर ज्यादा देता है हो एक बार मैं सफर कर रहा था बस से लग्जूरी बस से अकुला से में पुना जा रहा था दूपकाले के दिन थे बहुत गर्मी हो रही थी बस में जाके अंदर बैठावा था एसी पूरा चालू नहीं हुआ था ठंडी नहीं लग रही थी मतलब अर्सना भी आ रहा था बस चाले नहीं पहले ही जो एजेंट से मैंने टिकेट बॉक कर आए था वह एजेंट का आदमें अंदर आया और उसने हर वेक्ति को ज्नों नहीं वह एजेंट से टिकेट बुक किया था उनको एक-एक पानी की बॉटल ठंड़ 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 पाने के बॉटल ऐसा एक मुफ्त प्रेसिंट में दे दिये हैं और उसके उसने पैसे लिये नहीं हाला कि बॉटल कहा 15 कहीं 20 रुपे की मिलती है मतलब ticket के पैसे में ही उसने फ्रासा ज्यादा दिया जब मुझे दूसरी बार जाना था पुना में, तो मैंने वह देखा कि कॉन से हेन मुझे वह पाने की थिंडी बॉटल डी थी ताकि मुझे मतलब हुसने कुछ भी ज्यादा दिया था हम वो करते नहीं हम क्या करते है कि हमको जितना मिलता है मेहनत आना उससे हम कम देते हैं लोगों 75% 75% लोग ऐसे है कि जितना उनको मिलता है समझो फी के रूप में मिलता है या जो भाव है उसके रूप में मिलता है जो भी किमत मिलती है तो उससे 75% लोग उससे कम देते हैं सर्विस कम देंगे या माल थोड़ा सा हलका देंगे या बाकी जो भी करना चाहिए हो उतना करेंगे नहीं बाकी जो लोग है उसमें से साड़ेक 24 ठक का लोग जो है वो जितना दाम है उतना ही देंगे मतलब 100 रुपे ले रहे तो 100 रुपे का माल देंगे 100 रुपे फीर ले रहे तो 100 रुपे की मतलब उसकी किमत जो है सर्विस देंगे उतना करेंगे 25 ठक का लोग आदा ठक का लोग या उससे भी कम होंगे कि जितना मिलता है उससे ज़्यादा देंगे तब यह देखो कि जितना मिलता है उससे दिया आप ज़्यादा दे रहे हो तो एक टेक्निक है तरीका है तो आपका गिराइक आपको फिर से रिपीट परचेस करने के लिए रिपीट खिरेदारी करने आएगा क्योंकि आपने उसको ज़्यादा दिया है तो सफलता का यह बहुत बड़ा सुत्र है कि जो आपको मिलता है उससे आप ज़्यादा दो फिर आप ज़्यादा दो मतलब माल ज़्यादा दो उसको सर्वीस अच्छी दो कस्टमर का संतोश समाधान सैटिसफेक्शन कैसा होंगा उसके लिए कुछ ज़्यादा करो उसको सर्विस हम इतनी अच्छी देंगे कि वो ख्याल में रखेंगा और वो यह हम करते हैं तो समाधानी सैटिसफाइड कस्टमर जो है न वो रिपीट परचेस के लिए आपके पास में आएंगे जो कस्टमर समाधानी हुआ संतोष उसको मिला है और वो आपसे खुश है तो वो छे लोगों को बोलता है कि भई वहाँ जाके आप खरीदो माल मगर यदि एक कस्टमर यदि आपसे नाराज हुआ दुखी हुआ उसको सर्विस बराबर मिली नहीं तो वो कम से कम बाईस लोगों को जाके बोलेंगा कि मुझे यहाँ अच्छा अच्छी सर्विस मिली नहीं आप जाओ मत और इसमें बात और ही एक होती है कि यह जो नाराज हुआ कस्टमर है न वो आपके पास मैं आता भी नहीं बोलने के लिए कि मैं नाराज हूँ वो गायफ हो जाता है तो सफलता का यह बहुत बड़ा सूत्र है कि जतना मिलता है उससे जादा दो और कस्टमर सेटिसफेक्शन कोई भी हालत में इसलिए हम काफी जगभ फीड़िबैक फार्म लेते हैं कि कस्टमर से फीड़िबैक लो कि आपको कैसा लगा हमारी सर्विस कैसी लगी कुछ आपके सुजाव है क्या उसके बारे में हम लेते हैं ताकि हम हमारे सर्विस में अच्छी सर्विस हम दे सकेंगे और उसका समाधानम कर सकेंगे तो आपके जितने भी लोग संपरक में हूँ उनको जरूए वीडियो शेर कीजिएगा जिनको सफलता चाहिए उनको यह वीडियो शेर करते है और यह सूत्र उनके जीवन में यह लाते है तो मुझे विश्वास है कि उनको अच्छी तरह सफलता मिलेंगी और अपने बिजिनेस में अपने जीवन में वो पक्के रूप से सफल हो जाएंगे आपको इती वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रू सब्सक्राइब करो थैंक्यों अपने जीवन में वो जाएंगे